तो बच्चों, आपने कल देखा था कि पैट्रिक अपना होमवर्क नहीं करना चाहता था, उसे एक छोटा सा बौना मिला था जिसको बिल्ली पकड़े हुई थी, बिल्ली उससे खेल रही थी, यानी बिल्ली उसका शिकार करने वाली थी। पैट्रिक ने उसे बचाया था और बौने ने उसे प्रॉमिस किया था कि वो उसकी एक विश पूरी करेगा। विश में उसने मांगा था कि उसका होमवर्क बौने को करना पड़ेगा। पैंतीस दिन उसके स्कूल के बचे हुए थे, पैंतीस दिन में उसका होमवर्क कंप्लीट करना है तो उसे ए ग्रेड मिल जाएगा। बौने ने आगे देखिएगा क्या किया है। The little man's face wrinkled like a dishcloth thrown in the hamper. Little man का फेस रिंकल्ड हो गया, झुर्रियोंदार हो गया, ठीक उस तरह से जिस तरह से हैम्पर में या डस्टबिन में फेंका हुआ गूंजा हो जाता है। He kicked his legs and doubled his fist. उसने अपनी, अपने लेग्स मारे, किक मारी एंड फिस्ट्स डबल्ड कर दिए, मुक्के डबल कर दिए। He grimaced and scolded, scolded. उसने अपना मुंह बनाया, बिचकाया एंड पर्स्ड हिज लिप्स और अपने ओंठ दबाए। ओह, एम आई क्रस्ड, क्या मैं दुर्भाग्यशाली हूँ, क्या मेरे साथ ऐसे ही गलत होता है? But I will do it, लेकिन मैं फिर भी ये करूँगा। मतलब है उस बूढ़े को, उस बौने को बहुत गुस्सा आया क्योंकि इसने अपना होमवर्क कराने की इच्छा रख दी। फिर भी उसने कहा चलो कोई बात नहीं, मैं करवाता हूँ, करता हूँ आपका होमवर्क कंप्लीट करूँगा। And true to his words, और अपने शब्दों को सही करने के लिए the little elf began to do Patrick's homework. शब्दों को सही करने का मतलब ना वादा पूरा करने के लिए उसने पैट्रिक का होमवर्क करना शुरू कर दिया। Except there was one glitch. Glitch का मतलब गड़बड़, केवल एक गड़बड़ को छोड़कर वहाँ एक गड़बड़ हो गई। The elf didn't always know what to do. Elf को, एल्फ मतलब वो दूत जो था, देवदूत था उसके लिए, तो, तो उसको कभी भी ये पता नहीं होता था कि करना क्या है। एंड ही नीडेड हेल्प, और उसे हेल्प की ज़रूरत होती थी। Help me, help me, he would say. वो हमेशा कहा करता था हेल्प मी, हेल्प मी। किससे कहा करता था? पैट्रिक से। And Patrick would have to help, और पैट्रिक को हेल्प करनी पड़ती थी। इन वाट एवर वे, किसी भी तरीके से हो, हर चीज़ में पैट्रिक को उसकी हेल्प करनी पड़ती थी। I don't know this word, मुझे ये शब्द नहीं पता। द एल्फ स्क्वीक्ड, एल्फ चिल्लाया। वाइल रीडिंग पैट्रिक्स होमवर्क, जब वो पैट्रिक का होमवर्क किया करता था। गेट मी अ डिक्शनरी, मेरे लिए एक डिक्शनरी लाओ। नो व्हाट्स इवन बेटर, और नहीं नहीं उससे भी अच्छा कुछ हो तो बोलाओ। लुक अप द वर्ड, शब्द को ढूंढो।
यानी वो पैट्रिक से ही शब्द ढूंढवाता था। एंड साउंड it, और सुनाओ मुझे, आउट बाय ईच लेटर, एक एक अक्षर करके। और इस तरीके से पैट्रिक से ही वो काम करवा रहा था। When it came to math, जब मैथ का नंबर आया, Patrick was out of luck, Patrick का भाग्य खराब निकला। What are time tables, अरे टाइम टेबल क्या होता है? The elf shrieked, elf ने गुस्सा किया, चिल्लाया। We elves never need that, हम एल्फ्स को इसकी ज़रूरत कभी नहीं पड़ती। And addition and subtraction and division and fraction, ना ही हमें एडिशन की ज़रूरत पड़ती है, यानी जोड़ की, सब्ट्रैक्शन घटाने की, डिवीज़न की, भाग की एंड फ्रैक्शन की कभी भी ज़रूरत नहीं पड़ती। Here sit down, यहाँ बैठ जाओ, बिसाइड मी, मेरे बगल में। You simply must guide me, तुम बस थोड़ा सा जरा सा मुझे हेल्प कर, गाइड करते जाना। ये बोनी ने पैट्रिक से बोला। Elves know nothing of human history, elves को ह्यूमन हिस्ट्री के बारे में, मानव इतिहास के बारे में कुछ भी पता नहीं होता है। Of them it's a mystery, उनके लिए तो एक रहस्य है। So the little elf already a shouter, और चूँकि लिटिल एल्फ तो पहले ही एक शाउटर था, चिल्लाने वाला था, जस्ट गॉट लाउडर, और तेज हो गया कि अरे ये क्या है, मुझे तो इस कुछ पता ही नहीं है। Go to the library, library में जाओ। I need books, मुझे बुक्स की ज़रूरत है। मोर एंड मोर बुक्स, और ज़्यादा बुक्स की ज़रूरत है। And you can help me read them too, और तुम मेरी, तुम्हें मेरी हेल्प करनी होगी उनको पढ़ने में भी, यानी मुझे पढ़ के भी सुनाओ। As a matter of fact, चूँकि यही सत्य था, every day in every way, हर दिन हर तरीके से, that little elf was a nag, वो छोटा एल्फ झूठे इल्ज़ाम लगाता रहा। किस पर? पैट्रिक पर। Patrick was working harder, Patrick फिर भी बहुत ज़्यादा परिश्रम कर रहा था, then ever, हमेशा से ज़्यादा, and was it a drag, और यह एक, ए, उसे खींचा जा रहा था या उसे घसीटा जा रहा था, या सच बोलें तो वो लिटिल मैन जो था वो इसको घसीटवा रहा था, इसी से काम करवा रहा था। He was staying up nights, वो रात रात भर जागता था। Had never felt so weary, कभी, अ, थका हुआ या सुस्त महसूस नहीं करता था। Was going to school with his eyes puffed and weary, वो अपनी सूजी हुई आँखों के साथ स्कूल जाता था, जिससे उसे ठीक, उसको ठीक से दिखाई भी नहीं देता था। Finally the last day of school arrived, school का अंतिम दिन अंततः आ ही गया। And the elf was free to go, और एल्फ जाने के लिए स्वतंत्र हो गया। एज फॉर होमवर्क, There was no more, क्योंकि होमवर्क अब नहीं बचा था, बाकी कोई होमवर्क नहीं बचा था। So he quietly and slyly slipped, इसलिए वो शांतिपूर्वक चुपचाप वहाँ से खिसक लिया, out of the back door, back door से होकर। Patrick got his A's, Patrick को अपना ए मिल गया, ए ग्रेड मिल गया। His classmates were amazed, उसके क्लासमेट्स को आश्चर्य हुआ। His teachers smiled and were full of praise, उसके टीचर्स मुस्कुराए और उसकी प्रशंसा करने लगे, बहुत ज़्यादा प्रशंसा करने लगे। एंड his parents, उसके माता पिता भी। They wondered what had happened to the to Patrick, उन्हें आश्चर्य हुआ कि अरे पैट्रिक को यह क्या हो गया, पैट्रिक ने ये सब कैसे कर दिया। He was now the model kid, अब वो मॉडल किड बन गया था स्कूल के बच्चों के लिए, सब उसका अनुसरण करना करने लगे थे। क्लीन्ड his room, अपना रूम साफ करता था। Did his chores, वो अपना काम करता था। वाज चीयरफुल, हमेशा प्रसन्नचित रहता था। नेवर रूड, कभी भी वो दुर्व्यवहार नहीं करता था, रूड व्यवहार नहीं करता था। Like he had developed a whole new attitude, attitude, अब उसमें एक नया एटीट्यूड डेवलप हो चुका था। You see in the end Patrick still thought he had made that tiny man do all. आप देखेंगे कि अंत में भी Patrick still thought that, Patrick अभी भी सोचता था he had made that tiny man, कि उसने उस छोटे से आदमी से ही सारा वर्क कराया है, his homework. But I will share you a secret, लेकिन मैं आपके साथ एक गुप्त राज सीक्रेट करना चाहता हूँ। Just between you and me, और केवल ये राज हमारे और तुम्हारे बीच में रहेगा, किसी को बताना नहीं, ठीक है ना। It wasn't the elf, वो एल्फ नहीं था जिसने वर्क किया था। Patrick had done it himself, Patrick ने अपना होमवर्क स्वयं ही पूरा किया था। एक्चुअल बात यह है, एल्फ ने सिर्फ उसे गाइड किया था और वो इस बहाने से कि मुझे ये नहीं पता, ये नहीं पता, मुझे बुक पढ़ना नहीं आता, मुझे हिस्ट्री नहीं पता, बुक्स लाओ, बुक्स पढ़ के सुनाओ, वर्ड्स की मीनिंग बताओ, ढूंढ ढूंढ के डिक्शनरी में से, ये सब करवा करवा कर एक्चुअल में एल्फ ने सारा वर्क पैट्रिक से ही कराया था। अब पैट्रिक ने ए सेक्स, ए, ए ग्रेड भी पा लिया था। इसी तरह से आप भी अगर चाहेंगे डिक्शनरी की हेल्प लेंगे, बुक्स को पढ़ेंगे, नहीं आता है तब भी उस वर्क को करने की कोशिश करेंगे, लगातार करेंगे तो आप पे सब कुछ होने लगेगा, भले ही आपको कुछ ना आता हो। जैसे पैट्रिक को भी पहले कुछ नहीं आता था क्योंकि वो पढ़ता नहीं था, होमवर्क नहीं करता था, वो इग्नोरेमस था, यानी अज्ञानी था, लेकिन धीरे-धीरे उसने करना शुरू किया और होशियार बच्चा बन गया। Thank you.